नमस्ते, आज मैं बनाने जा रही हूँ गोभी के पकौड़े। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने गोभी ली है आधा केजी के करीब और इसको धो के बड़े बड़े पीस में मैंने कट कर लिया है और यहाँ पर मैं इसको कर रही हूँ थोड़ा सा बॉईल, जो कि ये थोड़ा सा पक जाए। और ये है पकौड़े बनाने के लिए बेसन का पाउडर, जिसमें सभी कुछ मिक्स है, हल्दी, नमक, मिर्च, कलर शायद इसलिए रेड पूरा दिख रहा है। तो इस तरह से इसका मैंने पानी डाल के एकदम घोल तैयार कर लिया है और यहाँ पर तेल गरम हो चुका है और ये उबली हुई गोभी को मैं इसमें डाल के डिप करके यहाँ पर बना लूँगी पकौड़े। फ्राई कर लेंगे हम यहाँ पे धीमी आंच में। तो इस तरह ये कम तेल पे हम यहाँ इसको फ्राई कर लेंगे और ये पके हैं तो अंदर से भी पके हुए हैं और बाहर से एकदम क्रिस्पी बन जाएँगे एकदम से। और ये काफ़ी टेस्टी हो रखे हैं, एकदम क्रिस्पी और अंदर से पके हुए और मसालेदार।